अगर आपके safe folder से या तो file manager से कोई photo delete हो गया है, या तो कोई वीडियो डिलीट हो गया है, या तो ऑडियो डिलीट हो गया है, तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि safe folder से अगर आपका photo delete हो गया है तो उसको वापस कैसे लाएंगे और file manager से जो photo delete हो गया है उसको वापस कैसे लाएंगे। तो दोस्तों हम जो कि एक एप्लीकेशन का यूज करने वाले हैं, बिल्कुल न्यू एप्लीकेशन आया है जो कि अच्छी तरह से वर्क कर रहा है, उसको हमने ट्राई करके देख लिया है। तो चलिए हम उस एप्लीकेशन के बारे में बताते हैं कि उस एप्लीकेशन को यूज कैसे करना है और उस एप्लीकेशन को डाउनलोड आपको कहाँ से करना होगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, उस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन करना है, ठीक। उस एप्लीकेशन को जब अपने फ़ोन में ओपन करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को आपको मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ पॉलिसी होगी जो कि आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर टिक मार्क लगाना है और उसके बाद में यहाँ पर एग्री कर देना है, ठीक। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपको जो कि यहाँ पर भी एक्सेप्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर भी एग्री पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अलाउ परमिशन लिखा हुआ दिखेगा तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद ऊपर वाला आप दबाएंगे, ठीक। ऊपर वाले को दबाने के बाद में कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा है स्टार्ट, तो आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों ऊपर देखेंगे लिखा है स्टार्ट स्कैनिंग your file. दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे नीचे लिखा है क्लिक here, तो दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपका डिलीट हुआ डाटा है सबको ये स्कैन करना शुरू कर देगा। दोस्तों स्कैन करके कुछ ही सेकंड में आपके सामने लेकर आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो डिलीट हुआ photo है वो यहाँ पर है और यहाँ पर जो डिलीट हुआ फाइल्स है वो यहाँ पर है। बाकी सब आप देख सकते हैं। जिसको आपको वापस लाना है उसके बारे में आप पढ़ करके उसके ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक। यहाँ पर एग्जांपल हम photo पर देते हैं कि अगर हमारा photo delete हुआ है तो उसको कैसे लाना है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो कि बहुत सारे photo देखने को मिलेंगे और इस साइड में आपको फोल्डर दिखाई देगा और किस फोल्डर में कितना photo है वो सब लिख करके आएगा, ठीक। तो आपको यहाँ पर देखना है, ऊपर खींच के ले जाना है तो आपको ले जाना नीचे तक जाना है, ठीक। नीचे तक जाएंगे और जिसमें आपको बहुत ज़्यादा photo दिखाई देगा उसी फाइल को आपको ओपन करना है, ठीक। यहाँ पर देखिए दिख रहा है 432 photo, ठीक ना। तो हमें यहाँ पर क्लिक करना है। अब इसके अंदर हम जो कि अपना photo ढूंढेंगे, जो भी हमारा photo है इसके अंदर ढूंढेंगे और जैसे हमारा photo मिल जाता है उसके ऊपर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपना सभी photo ढूंढ लेना है जो भी आपका डिलीट हुआ है सेव फाइल से या तो file manager से या तो कहीं से भी आपका photo delete हुआ है और इसके अंदर आ रहा है, तो आपको क्या करना है, उसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा है री स्टोर, तो दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
इतना करने के बाद ये सारा फ़ोटो आपके फ़ोन में सेव हो जाएगा। दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम क्या है और इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कहाँ से करना है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को खोलना है। प्ले स्टोर को खोल करके आपको लिखना है ऑल फ़ोटो रिकवरी। दोस्तों यहाँ पर लिखने के बाद आपको बहुत सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन ये वाला एप्लीकेशन आपको ऐसे नहीं मिलेगा। दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर देखेंगे लिखा है न्यू, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि दोस्तों ये नया एप्लीकेशन है तो आपको यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो कि अपने आप जो नया एप्लीकेशन है सब शो कर देगा। दोस्तों आपको नीचे आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि इस एप्लीकेशन को हमने अपने फ़ोन में इंस्टॉल किया था। तो दोस्तों दोस्तों इस एप्लीकेशन से आप अपना डिलीट किया हुआ photo wapas ला सकते हैं। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।